जब भी VegTawa Kabab या वेज कबाब की बात होती है तो यही लगता है कि पता नहीं उसमें नॉनवेज जैसा टेस्ट, टेक्सचर और उस कलर उसके जैसा आएगा कि नहीं आएगा, या उतने सॉफ्ट बनेंगे कि नहीं। पर आप अगर मेरे बनाए हुए तरीके से बनाएँगे तो बिल्कुल आपको Mumbai स्टाइल तवा कबाब पाव जैसा टेस्ट ही मिलेगा और आपको लगेगा ही नहीं कि आप सोया खा रहे हैं। Welcome to my channel food with sisters. चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने पहले एक कढ़ाई ली है और उसमें मैंने टू टेबल स्पून ऑयल ऐड करा है। ऑयल ऐड करने के बाद हम इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे। यहाँ मैंने छोटा दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची, चार से पाँच लौंग और एक पत्ता इसमें मैंने ऐड किया है। अब हम इन खड़े गरम मसालों को कुछ सेकंड के लिए ऑयल में भूनेंगे, जिससे कि जो इनका फ्लेवर है वो ऑयल में आ जाए। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की प्याज ली थी और उसे मैंने रफली चॉप कर लिया है और इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए इसे भूनेंगे। पर आपको इसे एकदम लाल नहीं करना है। और इसके बाद इसमें मैंने दो हरी मिर्च ली है और उसे भी मैंने बीच से काट के चार पांच टुकड़े कर लिए हैं। अब इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैंने सोयाबीन का मैंने ग्रैनुल्स लिए हैं, जिसे मैंने आधे घंटे पहले पानी में भिगो के रखा था। फिर मैंने इसका आधे घंटे बाद जब ये फूल गए हैं तो पानी निकाल के मैंने इसे इसमें ऐड करा है। यहाँ पे मैंने हाफ कप चने की दाल ली है, जिसे मैंने बॉईल कर लिया है। हमें दाल को पूरी तरह उबालना नहीं है। और यहाँ पे देखिए इसमें दाल में पानी भी नहीं है, हमने पानी की क्वांटिटी कम रखी थी और दाल को हमने दो से तीन विसल आने तक इसको बॉईल किया है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पकाया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इस मिक्सचर को ठंडा करके इसका एक पेस्ट तैयार करेंगे। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी मिक्सचर ठंडा हो जाए तभी आप इसका एक फ़ाइन पेस्ट बनाएँ। और देखिए मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बन के तैयार हो गया है। और देखिए इसका टेक्सचर इस तरह से होना चाहिए। अब हम इस सोयाबीन और दाल के पेस्ट को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिससे इन कबाब में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यहाँ पे लगभग मैंने हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर लिया है। फिर यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर लिया है और वन टेबल स्पून मैंने जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून मैंने इसमें गरम मसाला और सॉल्ट टू टेस्ट ऐड किया है। इसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है और बाइंडिंग के लिए यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स यूज़ करे हैं। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप रोस्टेड बेसन भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे स्पून की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आपको इसे मिक्स करते हुए, इसे अच्छे से मैश करते हुए मिक्स करना है। और देखिए इसका टेक्सचर इस तरह से हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे मैंने इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड किया है। जिंजर गार्लिक पेस्ट यहाँ मैंने लगभग हाफ टेबल स्पून के समथिंग लिया है और उसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
जिंजर गार्लिक के पेस्ट से इस कबाब में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फिर मैंने इसमें वन अपॉइंट फोर टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर यूज़ करा है, जिससे हमारे कबाबों में बहुत ही अच्छा कलर आता है। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए, मैं इसे जैसे मैश करते हुए मिक्स कर रही हूँ, आपको इसे ऐसे ही मिक्स करना है। फिर मैंने यहाँ हथेली पर थोड़ा सा ऑयल लिया है। ऑयल रब करने के बाद हाथों में मैंने यहाँ पे जो कबाब बनाया था, उसका मिक्सचर लिया है और उसे हम गोल टिक्की जैसी शेप देंगे। जैसे मार्केट में कबाब मिलते हैं, आपको वैसे ही इसको शेप देनी है। अब हम इसी तरह से सारे कबाब बना के रख लेंगे। और देखिए, जिस तरह से मैं बना रही हूँ, आपको वैसे ही सारे कबाब बना के रखने हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक तवा लिया है, क्योंकि हम तवा कबाब पाव बना रहे हैं और इसे हम शैलो फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने तवे पे टू टेबल स्पून के समथिंग मैंने ऑयल लिया है और इसे ब्रश से मैंने पूरे तवे पर फैला दिया है। एक एक करके हमारे जो कबाब है, वो हम इसमें रखते जाएँगे। और इसमें अगर बबल्स निकल रहे हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमने जो चने की दाल यूज़ करी थी, उसकी वजह से इसमें बबल्स आ रहे हैं। अब इसके बाद हम इसे धीरे धीरे इन कबाबों को लो से मीडियम फ्लेम पर हल्के लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें सेलो फ्राई करेंगे। फिर यहाँ पे मैंने देखिए बहुत ही केयरफुली स्पैचुला की हेल्प से इसे फ्लिप कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट है और इन्हें बहुत ही केयरफुली आपको फ्लिप करना है। और देखिए जैसे मैं इसको फ्लिप कर रही हूँ, आपको वैसे ही इसे करना है। और देखिए इनके ऊपर कितना अच्छा कलर आ गया और लग रहे हैं ना देखने में बिल्कुल दिल्ली स्टाइल कबाब, और इसको बनाने में बहुत ही आसान है। और देखिए हमारे जो कबाब है वो बन के तैयार हो गए हैं और एकदम मार्केट स्टाइल लग रहे हैं ना। अब इसके बाद इसके हम एक स्पेशल चटनी बनाएंगे। चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक जार में हरा धनिया लिया है। हरा धनिया डालने के बाद मैंने यहाँ पे एक टमाटर लिया है जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। फिर सात से आठ लहसुन की कलियाँ और तीन से चार ग्रीन चिली मैंने इसमें ऐड करी है। फिर यहाँ मैंने हाफ टी टी स्पून जीरा और सॉल्ट टू टेस्ट ऐड कर लिया है। इसके बाद अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे और लीजिए हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। आप इस चटनी को कबाब के साथ, पकौड़ों के साथ खाइए, यकीन मानिए ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। देखिए इस चटनी का कलर भी कितना अच्छा आया है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और आप इस चटनी को बना के रखें घर में, ये चटनी सभी को बहुत पसंद आएगी। और लीजिए हमारी चटनी भी बन के तैयार हो गई है। चलिए हम अपने कबाब पाव बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पाव लिया है और उसे मैंने बीच से काट लिया है। बीच से काटने के बाद हमने जो चटनी बनाई थी वो हम इसके दोनों तरफ स्प्रेड कर देंगे और आपको अच्छे से इस पर चटनी लगानी है। इस चटनी का इस पर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। दोनों तरफ चटनी लगाने के बाद हमने जो कबाब बनाए थे वो हम इसके ऊपर रख देंगे। कबाब रखने के बाद यहाँ पे मैंने थोड़े से मैंने अनियन स्लाइस लिए हैं और उसे भी मैंने इसके ऊपर रख दिए हैं।
इसके बाद अब इसे हम ऊपर कवर कर देंगे और लीजिए हमारे तवाब कबाब पाव तैयार हैं। और देखिए लग रहे हैं ना एकदम मार्केट स्टाइल और खाने में कितने टेस्टी, कोई कह ही नहीं सकता कि ये हमने सोयाबीन के बनाए हैं। इसी तरह की और इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को please like, share and subscribe ज़रूर करिए।